हेलो बच्चों, welcome back to our channel Easy way to study. बच्चों आज हम आपके लिए लेके आए Class 8 की Mathematics Subject की Worksheet No 19। बच्चों जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें स्टार्टिंग से एंड तक पूरा देखें, जिससे आपको Worksheet का कंटेंट अच्छे से समझ में आएगा। और बच्चों हमारी Worksheets को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. आज की हमारी Worksheet का टाइटल है बच्चों एस्टिमेटिंग द स्क्वायर रूट, यानी किसी नंबर का स्क्वायर रूट क्या हो सकता है वह एस्टिमेट लगाना। यहाँ पे हमें एक कन्वर्सेशन दी गई है प्रिया और रिया के बीच में, उसमें बताया गया है प्रिया कहते हैं Riya look at this figure and tell me what is the shape of this figure. Priya Riya को कहती है कि देखो इस शेप को और बताओ कि आप शेप क्या लग रही है तुम्हें। रिया कहती है it looks like a square but we have to measure its length and breadth. Riya कहती है मुझे लग तो स्क्वायर रहा है पर कंफर्म करने के लिए मुझे इसकी लेंथ और ब्रेड्थ को मेजर करना पड़ेगा। तब प्रिया कहते हैं can you tell about length and breadth without measuring, क्या तुम इसकी लेंथ और ब्रेड्थ को बिना मेजर किए बता सकती हो? रिया कहती है No, यानी नहीं। तब प्रिया कहते हैं if area of this figure is 225 centimetre square we can find the square root by estimation. अगर हमें पता है कि इस फिगर का एरिया है 225 सेंटीमीटर स्क्वायर तो हम इसका स्क्वायर रूट का एस्टिमेट लगाकर पता कर सकते हैं। रिया कहती है हाउ, यानी कैसे। तब प्रिया कहती है लेट मी एक्सप्लेन यू, लो मुझे बताने दो। यहाँ बच्चों हमें एक फिगर दिखाई गई है जिसके बारे में बात की गई है और यहाँ पे इसका एरिया दिया गया 225 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे बच्चों आप देखेंगे तो हमें एक टेबल दिया गया है जिसमें हमें तीन कॉलम से नंबर, फिर इसको स्क्वायर फॉर्म में कैसे लिखेंगे और उसके स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी। 1 के स्क्वायर को हम ऐसे लिखेंगे, 1 के ऊपर छोटा 2 बना देंगे और उसका स्क्वायर की वैल्यू आएगी 1। इसी प्रकार 2 का स्क्वायर आएगा 4, 3 का 9। बच्चों हमें यहाँ पे 25 तक के स्क्वायर्स के बारे में बताया गया है। आप यहाँ पे देखेंगे तो 25 तक के स्क्वायर्स की वैल्यू भी दी गई है हमें। इसके साथ ही हमें यहाँ पे एक मेथड दिया गया है। एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है बच्चों? एरिया ऑफ स्क्वायर होता है साइड का स्क्वायर, यानी किसी भी एक साइड का स्क्वायर। आप साइड का स्क्वायर क्या था बच्चों? 225। एक साइड का स्क्वायर करेंगे तो बच्चों उसका आंसर है 225। अब बच्चों दोनों साइड स्क्वायर वैल्यूज हैं। अब एक साइड से हम स्क्वायर हटाएंगे तो क्या होगा, दूसरी तरफ स्क्वायर रूट लग जाएगा, यानी एक साइड की वैल्यू आएगी square root of the area given, यानी 225 का स्क्वायर रूट। लेट्स एस्टिमेट, चलिए एस्टिमेट लगाते हैं। In number 225, 5 is the unit place digit. अब बच्चों 225 में जो 5 है वह आपका यूनिट प्लेस की डिजिट है। So 5 is also a unit place digit in the square root of 225। इसीलिए बच्चों 225 का जो स्क्वायर रूट होगा उसकी यूनिट प्लेस की डिजिट भी 5 ही होगी। We know that square of 10 is 100। हमें पता है कि 10 का स्क्वायर 100 होता है। एंड स्क्वायर ऑफ 20 इज 400 और 20 का स्क्वायर 400 होता है। तो बच्चों हम कह सकते हैं 225 जो होता है वह 100 से बड़ा होता है और 400 से छोटा होता है।
There is only one number between 100 and 400 which has unit place digit 5 in its square. बच्चों 100 और 400 के बीच में सिर्फ एक ही नंबर ऐसा होता है जिसके स्क्वायर में यूनिट प्लेस के डिजिट 5 होती है and that number is 15 और वह नंबर 15 होता है। Therefore 15 is the square root of 225, इसलिए बच्चों 225 का स्क्वायर रूट होगा 15। Now we will try to find the square root of 228। बच्चों अब हम 228 का स्क्वायर रूट फाइंड करने की कोशिश करेंगे। The square root of next square number 256 is 16। जो बच्चों हमारा अगला स्क्वायर नंबर है 256, उसका स्क्वायर रूट होता है 16। देयरफॉर 15 स्क्वायर वह बनता है 225 और 16 स्क्वायर बनता है 256, which means root under 228 lies between the number 15 and 16। यानी 228 का स्क्वायर रूट बच्चों 15 और 16 के बीच में पड़ता है। And the number 228 is more nearer to 225 rather than 256। और बच्चों जो हमें नंबर दिया गया 228, वह 225 के ज़्यादा पास है 256 के कंपैरिजन में। So the root under 228 closer to 15। तो बच्चों हम इसको कैसे लिख सकते हैं? You can also use the sign of estimation, hence root under 228 is estimately equal to 15। इस बार रिया कहती है वो दीदी you have taught me an interesting concept, कि आपने मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट सिखाया आज। इसके बाद बच्चों हमें क्वेश्चन दिया गया है जिसमें हमें चार नंबर्स दिए गए हैं। हमें क्या करना है, हमें एस्टिमेट करना है इनका स्क्वायर रूट क्या होगा। चलिए देखते हैं इनके Solution. फर्स्ट है बच्चों 80, यानी 80 का स्क्वायर रूट क्या होगा। तो बच्चों जैसे कि हमें पता है ऊपर टेबल दिया गया था, उसकी हेल्प से आप देख सकते हैं। जो स्क्वायर ऑफ 8 होता है वह आता है 64, और स्क्वायर ऑफ नेक्स्ट नंबर यानी 8 से अगला नंबर क्या होता है 9, उसका स्क्वायर होता है 81। अब बच्चों जो 80 है वह हमारा 81 और 64 के बीच में पड़ रहा है, पर 80 इज क्लोजर टू 81, वह 81 के ज़्यादा पास है, इसलिए हम लिख सकते हैं 80 is estimatedly equal to 9 square, यानी 9 स्क्वायर के बराबर माना जा सकता है इसको। अगला नंबर बच्चों 356। तो बच्चों इसके लिए आप टेबल में जब देखेंगे तो इससे पहले वाला नंबर है 18, उसका स्क्वायर है 324, और जो 318 का स्क्वायर है उसका नेक्स्ट नंबर आता है स्क्वायर वाला 361, जो 19 का स्क्वायर है। अब बच्चों आप जब देखेंगे 356 जो है वो 361 के ज़्यादा पास है, तो इसीलिए हम लिख सकते हैं 356 is more closer to 19 square या फिर estimatedly equal to 19 square. Next number बच्चों 509। अब बच्चों इसे हमने दूसरे मेथड से करने की कोशिश की है, जैसे कि आपने ऊपर एग्जाम्पल में देखा था। हमने देखा कि पहले इसका यूनिट प्लेस नंबर क्या है 9, तो हमने लिखा है in 509 unit place digit is 9। We know square of 20 is 400 and square of 25 is 625। अब बच्चों जो हमारा 509 है वह 400 से तो बड़ा है और 625 से छोटा है। Between 20 and 25 there is only one number which have 9 as unit place digit in its square. बच्चों 20 और 25 के स्क्वायर्स में से इनके बीच में एक सिर्फ एक ही नंबर ऐसा है जिसके स्क्वायर में यूनिट प्लेस की डिजिट 9 आती है, दैट इज 23, वह है 23।
But square of 23 is 529. But 23 का जो स्क्वायर आता है वह होता है 529। बच्चों हमने ये मेथड किस लिए किया है, बाई चांस अगर कोई प्रॉपर स्क्वायर नंबर होता तो वह इससे निकल के आ जाता। अब answer square of previous number यानी 22 का स्क्वायर क्या होगा 23 से पहले वाले नंबर का, वह होगा 484। और बच्चों नेक्स्ट नंबर जो है वह था हमारा 23, जिसका हमने स्क्वायर ऑलरेडी 529 काउंट कर लिया था। अब बच्चों जो हमें नंबर दिया गया 509, वह 484 और 529 दोनों के बीच में है, पर 509 जो है वो 529 के ज़्यादा क्लोज है, इसलिए हम लिखा here 509 is closer to 529, so we can write 509 is almost equal to 23 का स्क्वायर। नेक्स्ट नंबर बच्चों 628, इसके लिए बच्चों हमने जो पहले मेथड यूज़ किया था वही मेथड यूज़ करेंगे। We know square of 25 is 625। अब बच्चों 625 हमने देख लिया कि 25 का स्क्वायर होता है, पर 628 उससे बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट नंबर का स्क्वायर भी चेक करेंगे। And square of 26 is 676, यानी 628 से काफ़ी बड़ा आ रहा है। अब बच्चों 628 जो दोनों स्क्वायर्स के बीच का नंबर है, तो हम क्या करेंगे, देखेंगे कि ये किस नंबर के ज़्यादा पास में है। हमने देखा 628 ज़्यादा पास 625 के, तो हमने लिखा 628 is closer to 625, so we can write 628 is almost equal to 25 square. बच्चों ये हमारी Worksheet का लास्ट क्वेश्चन था, इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर कंप्लीट होती है। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आई होगी।
बच्चों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.